एक लाख सैंतालीस हजार रुपये एक बड़ी रकम है। इसे कमाने में पसीने छूट जाते हैं। लेकिन क्या हो जब एक झटके में ये रकम आपके खाते से उड़ जाए और आप कुछ भी ना कर पाए। मेरे साथ ऐसा ही हुआ है। ये मामला Cyber fraud का है। क्या है मेरी आप बीती और इससे आप क्या सबक ले सकते हैं, जानने के लिए देखिए पूरी रिपोर्ट। तारीख 12 दिसंबर, वक्त शाम के चार बजकर दस मिनट। मैं दफ्तर में बैठकर अपने काम में मशगूल था। तभी एक कॉल आया। कॉल करने वालों ने कहा कि आपके क्रेडिट कार्ड का चार्ज कट रहा है, वो रकम है आठ सौ छियालीस रुपये। मैंने उनसे कहा कि मैंने तो क्रेडिट कार्ड लिया ही नहीं है, एक्टिव नहीं किया है, तो उसका चार्ज कैसे कटेगा? तो उन्होंने बोला कि मैं बैंक से बोल रहा हूँ और ये चार्ज आपका कटेगा, तो आप, आप क्या ये चार्ज नहीं देना चाहते हैं या क्रेडिट कार्ड को डीएक्टिव करना चाहते हैं? मैंने बोला हाँ, मैं क्रेडिट कार्ड को डीएक्टिव करना चाहता हूँ। अच्छा, काम की आपाधापी के बीच में मैं ये ध्यान नहीं दे पाया कि ये जो नंबर आया है वो नॉर्मल नंबर है या फिर आईसीआईसीआई बैंक का नंबर है। बहरहाल बात आगे बढ़ी। उनने कहा कि आप अपना आईसीआईसीआई बैंक का जो मोबाइल सॉफ्टवेयर होता है आई मोबाइल, आप उसे क्लिक करें और उसमें जो क्रेडिट कार्ड का सेक्शन है उस सेक्शन में जा कर के आप उसे डीएक्टिव कर दें। मैंने वैसा ही किया। जब मैंने अपना आई मोबाइल ऐप खोला तो वहाँ क्रेडिट कार्ड का सेगमेंट दिखा मुझे। मैंने आ, लेकिन उसमें आ, वो एक्टिव नहीं था। तो मैंने कॉल करने वाले को बताया कि भाई वो एक्टिव ही नहीं है, आप मुझसे बाद में बात करें, अभी मैं काम में व्यस्त हूँ। तो उन्होंने कहा कि भाई दो मिनट आपका वक्त लूँगा और आपको मैं एक लिंक भेज रहा हूँ, आप उसको क्लिक करिएगा तो फिर आपको आपका क्रेडिट कार्ड डीएक्टिव हो जाएगा और और आपको कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा। और मुझे आपसे बस इतना ही काम है, आपको आपसे ना मैं ओटीपी मांग रहा हूँ, ना कोई पासवर्ड मांग रहा हूँ, ना पैन कार्ड मांग रहा हूँ, बस इतना ही। चूँकि बैंक वाले किसी से ओटीपी नहीं मांगते, किसी से उनका डिटेल नहीं मांगते, तो वही काम मैं भी कर रहा हूँ। उसने इस तरह की बातें जब मुझसे की तो मैं उसके झांसे में आ गया। बहरहाल उसने लिंक भेजा, तो लिंक को मैंने जैसे क्लिक किया, मेरे खाते से तुरंत ही दस हज़ार रुपये उड़ गए। मैं भौचक्का रह गया कि आखिर हुआ क्या। मैं काम को स्टॉप किया और मैंने कहा कि भाई ये पैसे कैसे उड़ गए, आपने मेरे साथ फ्रॉड किया है, क्या आप लोग जामताड़ा गैंग के हैं, क्या आप लोग मेवात के गैंग के हैं, मैं आपकी शिकायत करूंगा पुलिस से, मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग मेरे साथ धोखाधड़ी कर रहे हो।
फिर सामने वाले ने कॉल पर कहा, सर सॉरी, ये गलती से हो गया है, ये किसी और का अकाउंट में ये पैसे कटने थे, वो आपके अकाउंट से कट गए हैं, मैं आपको आपके पैसे वापस कर देता हूँ, प्लीज़ दो मिनट होल्ड करें। मुझे समझ में नहीं आया, चूँकि ये सारी चीज़ें इतनी तेज़ी से हो रही थी कि मैं अंदाज़ा ही नहीं लगा पाया कि ये लोग मेरे साथ फ्रॉड कर रहे हैं। दो मिनट के अंदर मेरे अकाउंट में एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपये क्रेडिट हो गया और वो आईसीआईसीआई बैंक की ओर से आया हुआ मैसेज था। मुझे, मैंने कॉल करते हुए जो मैसेज ऊपर में आता है उसकी थो, उसका थोड़ा सा हिस्सा देखा कि आईसीआईसीआई बैंक की ओर से मैसेज आया हुआ है और मेरे अकाउंट में एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपये क्रेडिट हुए हैं। तो मुझे लगा कि ये शायद सही बोल रहे हैं, ये आईसीआईसीआई बैंक से ही है। तो मैंने बोला कि भाई मैं, मेरे अकाउंट में काफ़ी ज़्यादा पैसे आ गए हैं, इतने पैसे मुझे नहीं चाहिए, मुझे मेरे केवल दस हज़ार रुपये चाहिए जो उस समय अकाउंट में थे। तो उनने कहा कि सर मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो गलती से किसी दूसरे के अकाउंट से आपके अकाउंट में डेबिट हो गया था उसको मैं अभी क्रेडिट कर रहा हूँ, वही गलती हुआ है, दूसरे के जिसके अकाउंट में होना था उसके अकाउंट में ना जाकर के आपके अकाउंट में हो गया है, तो आप दो मिनट होल्ड करिए, हम कर देते हैं। और उसके बाद उन, उन्होंने, मैंने होल्ड किया और मेरे अकाउंट से तुरंत फिर बाईस हज़ार रुपये कट गए। तो मुझे शक हुआ कि भाई ये फ्रॉड कर रहे हैं, तो मैंने उनको धमकाया कि भाई आप, आप पूरी तरह से धोखाधड़ी कर रहे हैं मेरे पास, ये पता नहीं किस अकाउंट से आया और कैसे बाईस हज़ार रुपये कट गए, और वो जो पैसे कटे हैं वो किसी फ्लिपकार्ट वगैरह शॉपिंग ऐप पर खर्च हुए हैं और मैंने तो ऐसा किया नहीं, मेरे, मेरे बिना अनुमति के मेरे अकाउंट से पैसे कैसे निकल गए, कैसे खर्च हो गए। सामने वाले ने बोला कि सर मैं अकाउंट को पूरी तरह से ठीक कर रहा हूँ, इसलिए समय लग रहा है, आप कृपया और होल्ड करिए। मैं चूँकि लुट चुका था, मेरे पास कोई उपाय नहीं था होल्ड करने के सिवाय। मैंने उन्हें धमकाते हुए कहा कि भाई ये आप जो कर रहे हैं ये ठीक नहीं कर रहे हैं, Cyber fraud का ये मामला बन रहा है और मैं इसकी शिकायत साइबर थाने पुलिस में करूंगा और अपने बैंक में भी करूंगा। तो उन्होंने कहा कि देखिए कैसे चिकनी चुपड़ी बात करके वो फंसाते हैं। उन्होंने कहा कि सर इसी वजह से तो आम, आम लोग जागरूक नहीं होते और हमारी सहायता नहीं करते, इसी वजह से तो लोग Cyber fraud में फंसते हैं। हम जेन्युइनली बैंक से बोल रहे हैं और आपका काम हम कर रहे हैं, ये आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। इसी दौरान उन्होंने मुझ मेरे अकाउंट से सारे पैसे निकाल लिए और मैं कुछ भी नहीं कर पाया। अंत में उन्होंने मैंने कहा कि भाई अब मुझे सॉरी माफ़ कीजिएगा, अंत में जब मेरे अकाउंट में तकरीबन पंद्रह बीस हज़ार रुपये बचे हुए थे तो मैंने कहा कि अब मैं आपका फ़ोन काट रहा हूँ और मैं जा रहा हूँ पुलिस के पास शिकायत करने। तो उन्होंने कहा कि आप ऐसा करिए कि बाकी जो रकम बची हुई है उसको फ़ोन पे या गूगल पे से हमें ट्रांसफ़र कर दीजिए ताकि आपका अकाउंट सेटल हो जाए। मैंने कहा मैं अब तुम्हारे झांसे में नहीं आऊँगा, तुमने मेरे साथ फ्रॉड किया है और मैं ये फ़ोन कट कर रहा हूँ। उसके मैंने फ़ोन तुरंत कट किया। उस दौरान फ़ोन कट करने के बाद उन लोग कम से कम दस बार मुझे कॉल किए फिर से। फिर मैंने फ़ोन उठाया, दसवीं कॉल पे मैंने फ़ोन उठाया और मैंने कहा कि देखिए आप फ्रॉड कर रहे हैं और मैं आपकी शिकायत करने जा रहा हूँ और आप बार बार मुझे कॉल ना करें। मैंने आपका नंबर नोट कर लिया है और ये मैं पुलिस को देने जा रहा हूँ और बैंक को भी शिकायत करने जा रहा हूँ। लेकिन इस दौरान जो बात हुई, उस दौरान जो मेरे खाते में बाईस हज़ार रुपये बचे थे वे भी उन्होंने डेबिट कर लिए। बहरहाल मैंने बैंक में फ़ोन मिलाया, कस्टमर केयर में बात की तो उन लोगों ने चेक किया और उन्होंने बताया कि फ्रॉड करने वालों ने आपके खाते में इंस्टा personal loan ले लिया है। मैंने बोला ये ये तो मुझे मैंने मंजूरी दी नहीं और मैंने ऐसा कुछ अप्लाई नहीं किया तो कैसे हो गया। तो बैंक वालों ने कहा कि मैं इसे, हम लोग इसे जांच करेंगे। उन्होंने मुझे अपना जांच का जो केस नंबर होता है वो भी दिया मुझे और फिर वो कार्रवाई आगे बढ़ रही है। लेकिन मुझे फिर मैंने कुछ जानकारों से फिर बात की तो उन्होंने बताया कि आपने लिंक पर जैसे ही क्लिक किया तो वो एनी डेस्क तकनीक के जरिए आपके मोबाइल में मौजूद सारी सूचनाओं को उन्होंने प्राप्त कर लिया और उसी के जरिए उन्होंने इंस्टा लोन लिया और आपके पैसे उन्होंने खर्च कर दिए। बहरहाल मैंने ये सारे डिटेल्स को ले करके साइबर थाने गया, साइबर थाने में इसकी शिकायत की और साइबर पुलिस उस पर कार्रवाई कर रही है। अभी साकेत साइबर पुलिस स्टेशन में मैंने शिकायत की है और मैं उनका धन्यवाद करना चाहूँगा तो उन्हों कि उन्होंने बहुत ही एक्टिव तरीके से मेरे केस को लिया और एक पदाधिकारी को नियुक्त किया जो लगातार मुझसे संपर्क में है। मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि किस नंबर से मेरे पास कॉल आया था, ताकि आप भी उस नंबर को नोट कर लें, ताकि कभी इस इस नंबर से कॉल आए तो आप सावधान रहें। वो नंबर है nine four three two four four six zero eight one. मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, nine four three two four four six zero eight one. अगर इस नंबर से कॉल आता है और आप उसे एंटरटेन करते हैं तो आप भी इस तरह के फ्रॉड के शिकार हो सकते हैं। ये तो थी मेरी आप बीती। ये मैंने इसलिए बताया ताकि आपके साथ ऐसा कोई फ्रॉड ना हो और आप इस तरह के जालसाजी में न फंसें। अब देखना यह है कि मुझे इंसाफ कब तक मिल पाता है। धन्यवाद।